नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अब तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने आपको बताया था आरटीसी क्रिस्टल के बारे में। अगर आप लोगों ने हमारा पिछला पार्ट और बाकी के पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल दिए हैं, लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। दोस्तों, आज हमारा अगला पार्ट है PFO के ऊपर। तो दोस्तों, PFO क्या होता है, ठीक है, आज हमारा पार्ट नंबर है दस, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो ध्यान से देखें, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। PFO यानी कि पावर फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। ठीक है दोस्तों, पार्ट टेन। दोस्तों, इसका फुल फॉर्म है पावर फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। ठीक है दोस्तों, यह कंपोनेंट नेटवर्क सेक्शन में होता है। ठीक है, पहले इसका फुल फॉर्म मैं लिख देता हूं, पावर फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। ठीक है, यह कंपोनेंट नेटवर्क सेक्शन में होता है। ठीक है दोस्तों, ये नेटवर्क का कार्य करता है, एंटीना का कार्य करता है। इसके साथ एंटीना जुड़ा। दोस्तों, यह नेटवर्क का कार्य करता है और इसके साथ एंटीना जुड़ा होता है।
ठीक है, एंटीना वही जो कि नेटवर्क का काम करता है, नेटवर्क एंटीना। तो जो नेटवर्क एंटीने का जो तार होते हैं, जो तार निकलते हैं वो इसी से ही होके निकलते हैं। ठीक है, अगर ये नहीं होगा तो एंटीना नहीं आएगा, टावर नहीं आएगा। दोस्तों अगर ये ख़राब होगा तो प्रॉब्लम क्या आएगी कि आपकी मोबाइल की बैटरी लो होगी, बैटरी जल्द लो हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, आपके मोबाइल की बैटरी जल्दी लो हो जाएगी। आप चार्ज करेंगे या नई बैटरी आप लगा के देखेंगे तो बार बार वो लो होगी। ठीक है, या बार बार बैटरी लो आपका मोबाइल दिखाएगा और टावर की प्रॉब्लम आएगी, नेटवर्क की प्रॉब्लम आएगी, नेटवर्क आपका नहीं आएगा, नेटवर्क नहीं आएगा। दोस्तों इसका रियल शेप मैं बना के दिखा देता हूँ कि ये इस तरह का होता है। ठीक है, ये ये थोड़ा आयताकार भी हो सकता है या वर्गाकार, ज़्यादातर वर्गाकार होता है लेकिन आयताकार भी हो सकता है किसी किसी मोबाइल में। ठीक है दोस्तों, इसके नीचे की साइड है, ये मैंने आप समझ लो कि ये उल्टा है। ठीक है, इसमें नीचे की तरह बॉल पिन होती हैं, इस तरह की बॉल पिन इसके अंदर होती है, नीचे की साइड है। ठीक है, नीचे की साइड, और इसकी जो बॉडी है जो कि ऊपर से ब्लैक होती है, ये नीचे से है। ठीक है, नीचे पिन होती है और ऊपर से ब्लैक होता है ये। और ऊपर की बात करें तो इसमें एक ब्लैक डॉट भी होता है, sorry white dot, white dot भी होता है। ठीक है, या किसी और कलर का डॉट भी इसमें मिल सकता है। ठीक है दोस्तों, इसको पीसीबी में इसकी पहचान कैसे होती है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों इसकी जो पिनें हैं 10 से 16 हो सकती हैं या कम ज़्यादा भी हो सकती हैं, अलग-अलग मॉडल के हिसाब से अलग-अलग तरह का P F O, अलग-अलग मॉडल में, मॉडल में अलग-अलग पिन का P F O मिलता है। ठीक है दोस्तों, दूसरी चीज़ ये है कि ये तो गोल बॉल थी, ठीक है, और किसी में इस तरह की भी पिन हो सकती है, वर्गाकार पिन भी हो सकती हैं PFO के अंदर, ठीक है। और ऊपर वही डॉट का निशान होगा ऊपर के साइड, नीचे की साइड इस तरह की पिन होंगी और ब्लैक बॉडी, ठीक है। तो ये हो गई इसकी पहचान हो गई है, रियल शेप हो गया है। और ये 10 से 16 पिन का होता है ज़्यादातर, ठीक है। यह है 10 से 16 पिन का होता है। अब हम दोस्तों इसको पीसीबी में पीसीबी में दिखाते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारे पास एक पीसीबी है, ये टाटा की है, पुराना मॉडल है, ठीक है। तो इसमें PFO दिखाते हैं। देखिए इसकी पहचान ये है, यहाँ पे दो पिन दे रखी है और ये इसका एंटीना है, एंटीना का काम करता है। तो ये मेन तार है, ये ग्राउंड है। जो ये तार आ रहा है इस एंटीना से गुजर के यहाँ से होके जो जा रहा है वो यहाँ पे आ रहा है इसमें, ठीक है। वो यहाँ से गुजर के यहाँ पे होके यहाँ पर आ रहा है। तो इस ये PFO है। जो एंटीना का ये तार निकलता है वो PFO से ही निकलता है और PFO के पास नेटवर्क आईसी होती हैं, ठीक है। तो ये पहचान इसकी है। अब मैं दूसरे सेट में दिखाता हूँ आपको। देखिए ये पुराना ही मोबाइल है 3310। इसमें देखिए यहाँ पे आप जो पिन देखेंगे ऊपर की तरफ, यहाँ पे पिन, पिन का जो निशान देख रहे हैं ये एंटीना के हैं, ठीक है। और यहाँ पे PFO, यहाँ पे ये लगा हुआ है PFO, ठीक है। अब बात करते हैं एंड्रॉयड मोबाइल की। तो ये एंड्रॉयड मोबाइल का पिन है, सॉरी पीसीबी है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक PFO लगा हुआ है। इसमें देखिए नेटवर्क की पिन जो है नीचे की तरफ है। यहाँ पे देखिए ये नेटवर्क एंटीना लगा हुआ है और यहाँ पे पिन है। और ये देखिए यहाँ से घूमता हुआ जा रहा है, घूमता हुआ जा रहा है और यहाँ से होके इस साइड इसमें आ रहा है, इस वाली आईसी में आ रहा है जो कि PFO है। इसमें डॉट भी आप देख सकते हैं। और दोस्तों कई मोबाइल में ऐसा होता है एंटीनास के लिए एक केबल दे दी जाती है PFO से निकल के। यहाँ पे देखिए एक छोटा सा सॉकेट होता है उस केबल का, और यहाँ से PFO से निकल के जहाँ पे एंटीना यहाँ पे लगाते हैं हम, स्टील की जो पत्ती लगाते हैं वहाँ तक बॉडी में वो लगी होती है, पत्ती जो होती है एंटीनास की वो बॉडी में लगी होती है और यहाँ से यहाँ तक एक केबल दे दी जाती है, ठीक है। अब बात करते हैं चाइनीज मोबाइल की। तो ये देखिए चाइनीज मोबाइल की पीसीबी है, इसमें दो पिन दिखा रखी हैं, पिन नंबर वन टू, ठीक है। और इस पर लिख भी रहा है जीएसएम। ये एंटीना का तार है, ये वाला तो ग्राउंड हो गया, ये वाला है जो कि यहाँ से होता हुआ सीधा इसके अंदर जा रहा है, तो इसका PFO यही है, ठीक है दोस्तों। तो PFO से जो निकलता है तार वो एंटीना का काम करता है, ठीक है। तो ये एंटीना इसकी भी नेट पहचान है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों ने सीखा PFO के बारे में। देखिए एंटीना क्या, आप आपके मन में कई क्वेश्चंस होंगे कि एंटीना क्या होता है, नेटवर्क आईसी क्या होता है, ये वो क्या होता है, अब भी हमको समझ में नहीं आ रहा है क्लियर। आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा जब आप सभी पार्ट के सभी कंपोनेंट के बारे में जान लेंगे। और हम एक एक कंपोनेंट पे पार्ट बना रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। फिर हम आपको देखिए एक एक कंपोनेंट की पहचान भी बताएंगे, आपको उसकी ट्रेसिंग भी बताएंगे, और माइक के स्पीकर के डिस्प्ले के तार में कितनी वोल्टेज आती है, कहाँ कहाँ से आती है, क्या क्या होता है, कैसे जंपर लगाना है, कैसे माइक बदलना है, जैक बदलना है, आल डिस्प्ले बदलना है, कैसे डिस्प्ले कितने की पिन की डिस्प्ले होती है और कैसे कैसे लगाना है, कैसे कैसे मैच करना है, वो सब कुछ हम आपको बताएंगे। बस आप हमारे चैनल के साथ बने रहे और हमारी सभी पार्ट की वीडियो देखते रहें, और सभी वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों। और दोस्तों हमारी अगली वीडियो जो है वो जल्द आने वाली है, ठीक है। एंटीना स्विच पे हम वीडियो बनाएंगे, एंटीना स्विच क्या होता है, और बीपीएफ पे भी हम वीडियो बनाएंगे, बैंड पास फिल्टर पे, ठीक है। बैंड पास फिल्टर क्या होता है और ये एंटीना स्विच क्या होता है, इस पे भी हम वीडियो हमारी अगली आ रही है। तो इन दोनों के जो वीडियो आएंगी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम उनके पार्ट सबसे ऊपर डाल देंगे, और बाकी के पार्ट भी अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने सभी पार्ट डाल रखे हैं, तो आप देख सकते हैं। और हमने एक प्लेलिस्ट भी तैयार किया हुआ है mobile repairing के नाम से, तो आप हमारे चैनल में जाके हमारी प्लेलिस्ट पे जाके mobile repairing वाली पे आप mobile repairing से संबंधित वीडियो देख सकते हैं। और दोस्तों हमारे दो और चैनल हैं जो कि हमने अबाउट में और इस चैनल के फीचर चैनल में जोड़ रखे हैं। एक का नाम है R S Y mobile solution, उस पर हम मोबाइल सॉफ्टवेयर की जानकारी देते हैं और mobile repairing की वीडियो भी हम उस पर अपलोड करते हैं। और दूसरा चैनल है पीजे इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल, तो उस चैनल पे हम मोटर वाइंडिंग की स्पेशल वीडियो डालते हैं समर्सिबल से संबंधित या जो भी मेन मेन वाइंडिंग की है।
तो दोस्तों उन दोनों चैनलों को भी आप सब्सक्राइब कर लें अबाउट में जाके, या फिर इस चैनल के अबाउट में जाके कर सकते हैं, लिंक के अबाउट में, या फिर इस चैनल के फीचर चैनल में जाकर आप उनको सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर इन हमारे इन तीनों चैनलों से जुड़े रहें और सीखते रहें mobile repairing, motor winding और आयुर्वेद से जुड़ी जानकारी। तो ठीक है, फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत।